हेलो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हुंड़ई i20 के फेसलिफ्ट मॉडल के बारे में तो चलिए वीडियो शरू करते हैं जी हाँ, फ्रेंज बहुत ही जल्द भारती असरकों पर आपको i20 का फेसलिफ्ट देखने को मिल जाएगा क्या कुछ नया क्या कुछ खास आने वाला है नहीं i20 में आईए उसके बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले बात करेंगे फ्रेंज प्राइसिंग के बारे में तो आपको 7 लाग से लेकर 12 लाग रुपे तक इस गारी के लिए चुकाने पड़ सकते हैं एक्स शोरूम बात करें एक फ्रेंज गारी के डाइमेंशन्स के बारे में तो डाइमेंशन्स में कुछ खास चेंजिस आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे क्योंकि सिर्फ और सिर्फ गारी का फेस स्लिप ही आ रहा है लेंध 3995 mm आपको मिल जाएगी विर्थ 1775 mm हैद 1505 mm आपको मिलेंगे साथ ही साथ में 2580 mm का वील बेस आपको देखने को मिल जाएगा 170 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको गारी में मिलेगा साथ ही में इस बार थोड़ा सा बूट को अपग्रेड किया गया है 315 लीटर का आपको बूट स्पेस गारी में देखने के लिए मिल जाएगा साथ ही साथ में नए डिजन की अलोई वील्स आपको इसमें देखने को मिलेंगे जो 817 के साथ में इस बार गारी में आने वाले हैं जो कि आपको टॉप स्पेक्स में देखने के लिए मिल जाएंगे साथ ही मगर हम बात करें गारी के इंजन उप्षिन्स के बारे में तो आपको 1 लीटर का टर्बो पेट्रोल इस बार गारी में देखने को मिलेगा जो करीबन 118 BHP की power produce करेगा और 21 KMPL mileage आपको देगा क्योंकि ये engine आपको hybrid के साथ देखने को मिलेगा जो smart hybrid system मिलता है इसी के साथ में 1.2 naturally aspirated आपको petrol engine देखने को मिलेगा जो अभी भी चल रहा है जो की 85 BHP की power produce करेगा और साथ ही में आपको 20-22 KMPL का mileage देदेगा दोनों ही engine आपको 6-speed manual और 7-speed DCT के साथ में के लिए मिल जाएंगे इसी के साथ अगर हम बात करें trains गाड़ी की safety के बारे में तो safety में आपको इस बार ADAS function देखने को मिलेगा गाड़ी में जी हाँ, trains level 1 ELA level 2 का आपको ADAS system गाड़ी में देखने को मिलेगा साथ ही साथ में ABS EBD 8 airbags, hill holder engine control, tire pressure and monitoring system जैसे functions गाड़ी में standard देखने के लिए मिल जाएंगे जिससे गाड़ी 4 से 5 star rating के साथ में आपको देखने के लिए मिल जाएगी बात करें interior की तो all laser interior आपको गाड़ी में देखने को मिलेगा top ends में जिसमें आपको 11 हिंच का touch screen system देखने को मिल जाएगा जो की Android Auto, Apple CarPlay जैसे इस functions wireless support करेगा इसी में आपको blue link facility मिल जाएगी साथ ही साथ में आपको wireless charger, ventilated seat, panoramic, sunroof ये सारे functions भी गाड़ी में available रहेंगे So friends, आपको वीडियो कैसा लगा? हमें comments box में जरूर बताए Thank you for watching अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेर करे और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आई है तो चैनल को subscribe करना ना भूले झाल करना भूले